ओम। अष्टांग योग के दो आधारभूत अंग यम और नियम के बाद आता है तीसरा अंग आसन। तो आज के इस वीडियो में केवल आसन समझेंगे, लेकिन अगर आपने पहले दो वीडियो दो अंग नहीं देखे, नहीं समझे, तो कृपया ऊपर आई बटन पे क्लिक कर दीजिए और पहले वह देखें, फिर यह वीडियो देखेंगे, या फिर नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैंने उन वीडियोस की लिंक दी है, यहाँ से आप देख सकते हो। तो आइए देखें तीसरा अंग आसन, जो वर्तमान में बहुत ही ज़्यादा प्रचलित है। महर्षि पतंजलि के अनुसार आसन की व्याख्या है स्थिर सुखम आसनम, अर्थात हमारे शरीर की स्थिति जो स्थिर हो और सुखदायक हो वह आसन है। अधिकतर जब हम आराम से बैठे होते हैं तो स्थिर नहीं होते, और यदि स्थिर बैठे होते हैं तो तने हुए होते हैं जिसमें आराम नहीं होता। आसन अर्थात जब स्थिर भी हो और सुखदायी अवस्था में बैठो, कोई भी स्थिति हो, चाहे सिद्धासन, पद्मासन, सुखासन, चाहे भद्रासन, उस स्थिति में साधक को जप, उपासना, ध्यान आदि करने के लिए बैठना हो तो लंबे समय स्थिर बैठने का अभ्यास करना चाहिए। अगर कोई इन स्थितियों में भी नहीं बैठ सके तो सोपाश्रय आसन अर्थात कुर्सी या दीवार के सहारे भी बैठ के ध्यान, प्राणायाम वगैरह साधना कर सकते हैं। केवल इतना याद रखना है कि किसी भी ध्यान ध्यानात्मक आसन को करते समय हमारी रीढ़ की हड्डी, बैकबोन सीधी रहनी चाहिए, पर शरीर को ढीला रखें, तानिए नहीं। आज के इस आधुनिक युग में बहुत सारे लोगों को यह भ्रम है कि वे मात्र कुछ कठिन आसनों के कुशल अभ्यास से खुद को योगी कहेंगे या योगी बन जाएंगे, और समाज में बहुत से लोग उनको योगी मानते भी हैं। पर याद रखें, यह योगासन केवल योग का एक अंग मात्र है, आठ अंगों में से केवल एक अंग। सच्चे योगी कहलाने के लिए यम नियम के अभ्यास के साथ अष्टांग योग का पूर्ण पालन करते हुए लंबे समय तक श्रद्धापूर्वक समाधि का अभ्यास करना पड़ता है। हठ योग में चौरासी प्रकार के आसन दर्शाए हैं, उसमें ध्यानात्मक आसन उपरांत कई और सारे आसन है जिसका सीधा संबंध शारीरिक एवं मानसिक आरोग्य से है। मेरे अनुभव से कह रहा हूँ, सभी आसनों में श्रेष्ठ है सूर्य नमस्कार। सूर्य नमस्कार का अभ्यास ये हमें सभी को रोज रोज जरूर करना ही चाहिए। सूर्य नमस्कार के अभ्यास से शरीर, मन और आत्मा सबल होते हैं। पृथ्वी पर सूर्य के बिना जीवन संभव नहीं है। सूर्य नमस्कार सूर्य के प्रति सम्मान व आभार प्रकट करने की हम हिंदुओं की प्राचीन विधि है, जो कि पृथ्वी पर जीवन के सभी रूपों का स्रोत है। सूर्य नमस्कार का मतलब है सूर्य को नमन करना, यानी सन सैल्यूटेशन। आमतौर पर इसका अभ्यास सुबह खाली पेट किया जाता है। सुबह के समय खुली जगह पर इसे करें जहां आपको ताज़ा हवा मिले। सूर्य नमस्कार का हर रोज़ अभ्यास करने से दिमाग सक्रिय और एकाग्र बनता है।
स्वास्थ्य निखरता है, बेहतर पाचन तंत्र बनता है, बॉडी बॉडी को डिटॉक्स करने में मदद मिलती है, चिंता, तनाव, अवसाद से हम दूर रहते हैं, शरीर में लचीलापन आता है, मासिक धर्म रेगुलर होता है, रीढ़ की हड्डी को मिलती है मजबूती। इतने सारे बेनिफिट सूर्य नमस्कार के हैं, तो सूर्य नमस्कार आप जरूर कीजिए। इन आसनों के, सूर्य नमस्कार के और और कई आसनों के अभ्यास से शरीर के सभी अंगों को पूरा व्यायाम मिलता है, वे सक्रिय और लचीले बनते हैं। तो देखते हैं योगासन के गुण और लाभ। योगासनों का सबसे बड़ा गुण यह है कि सहज, साध्य और सर्वसुलभ है। योगासन ऐसी व्यायाम पद्धति है जिसमें न तो कुछ विशेष व्यय होता है और न इतनी साधन सामग्री की आवश्यकता होती है। योगासन अमीर, गरीब, बूढ़े, जवान, सबल, निर्बल सभी स्त्री पुरुष सभी कर सकते हैं। आसनों में जहाँ मांसपेशियाँ को तानने, सिकोड़ने और ऐंठने की क्रियाएं करनी पड़ती है, वहीं दूसरी ओर सहज तनाव, खिंचाव दूर करने की क्रिया भी होती है, जिससे शरीर की थकान मिट जाती है और आसनों से व्यय शक्ति वापस मिल जाती है। शरीर और मन को तरोताज़ा करने, उनकी खोई हुई शक्ति की पूर्ति कर देने और आध्यात्मिक लाभ की दृष्टि से भी योगासनों का अलग महत्व रहा है। योगासनों से भीतरी ग्रंथियां अपना अपना काम अच्छी तरह कर सकती है और युवावस्था बनाए रखने एवं वीर्य रक्षा में सहायक होती है। योगासनों द्वारा पेट की भली भांति सुचारू रूप से सफाई होती है और पाचन अंग पुष्ट होते हैं। पाचन संस्थान में गड़बड़ियां उत्पन्न नहीं होती। योगासन से मेरुदंड, रीढ़ की हड्डी लचीला बनती है। योगासन पेशियों को शक्ति प्रदान करता है, इससे मोटापा घटता है, दुर्बल पतला व्यक्ति तंदुरुस्त होता है। योगासन स्त्रियों की शरीर रचना के लिए विशेष अनुकूल है। वे उनमें सुंदरता, समग्र विकास, सुघड़ता और गति, सौंदर्य आदि गुण उत्पन्न करते हैं। योगासन मेरुदंड को लचीला बनाता है और व्यय हुई नाड़ी शक्ति को पूर्ति करते करता है। योगासन पेशियों को शक्ति प्रदान करते हैं, इससे मोटापा घटता है। योगासनों से बुद्धि की वृद्धि होती है और धारणा शक्ति को नई स्फूर्ति एवं ताजगी मिलती है। ऊपर उठने वाली प्रवृत्तियां जागृत होती है और आत्मा सुधार के प्रयत्न बढ़ जाते हैं। योगासन स्त्रियों और पुरुषों को संयमी एवं आहार विहार में मध्यम मार्ग का अनुकरण करने वाला बनाते हैं। अतः मन और शरीर की शरीर को स्थायी तथा संपूर्ण स्वास्थ्य मिलता है। योगासन श्वास क्रिया का नियमन करते हैं, हृदय और फेफड़ों को बल देते हैं, रक्त को शुद्ध करते हैं और मन में स्थिरता पैदा कर संकल्प शक्ति बढ़ाते हैं। योगासन शारीरिक स्वास्थ्य के लिए वरदान स्वरूप है, क्योंकि इनमें शरीर के समग्र भागों पर प्रभाव पड़ता है और वह अपने कार्य सुचारू रूप से करते हैं।
आसन रोग विकारों को नष्ट करते हैं, रोगों से रक्षा करते हैं, शरीर को निरोगी, स्वस्थ, बलिष्ठ बनाते हैं। आसनों से नेत्रों की ज्योति बढ़ती है। आसनों का निरंतर अभ्यास करने वाले को चश्मे की आवश्यकता समाप्त होती है। योगासन से शरीर के प्रत्येक अंग का व्यायाम होता है, जिससे शरीर पुष्ट, स्वस्थ एवं सुदृढ़ बनता है। योगासन के अभ्यास से शरीर के सभी प्रमुख तंत्र, स्नायु तंत्र, रुधिराभिसरण तंत्र, श्वास प्रश्वास तंत्र, प्रजनन तंत्र, पाचन तंत्र, स्राव तंत्र, ऐसे सभी तंत्र सुचारू रूप से अपना कार्य करते हैं, जिससे शरीर पूर्णतः स्वस्थ बना रहता है और कोई रोग नहीं होता। शारीरिक, मानसिक, बौद्धिक और आध्यात्मिक सभी क्षेत्रों में विकास के लिए आसनों को उपयोग किया जाता है। अन्य व्यायाम पद्धतियाँ केवल बाह्य शरीर को ही प्रभावित करने की क्षमता रहती है, जबकि योगासन के अभ्यास से मानव का चहुमुखी विकास होता है। आइए अब जरा ये भी जान लेते हैं कि आसनों को करने से पूर्व क्या आवश्यक सावधानियाँ रखनी चाहिए। एक, योगासन शौच क्रिया से निवृत्त होने के बाद ही किया जाना चाहिए तथा एक घंटे पश्चात स्नान करें। योगासन समतल भूमि पर आसन बिछाकर करना चाहिए एवं मौसम अनुसार ढीले वस्त्र पहनने चाहिए। योगासन खुले एवं हवादार कमरे में करने चाहिए ताकि श्वास के साथ आप स्वतंत्र रूप से शुद्ध वायु ले सके। अभ्यास आप बाहर भी कर सकते हैं, परंतु आसपास वातावरण शुद्ध तथा मौसम सुहावना होना चाहिए। आसन करते समय अनावश्यक जोर न लगाएं। यद्यपि प्रारंभ में आप अपनी मांसपेशियों को कड़ी पाएंगे, लेकिन कुछ भी सप्ताह के नियमित अभ्यास से शरीर लचीला बन जाता है। आसनों को आसानी से करें, कठिनाई से नहीं, उनके साथ ज्यादती ना करें। मासिक धर्म, गर्भावस्था, बुखार, गंभीर रोग के दौरान आसन ना करें। योग अभ्यासी को सम्यक आहार अर्थात भोजन प्राकृतिक और उतना ही लेना चाहिए जितना कि पचने में आसानी हो। वज्रासन को छोड़ के सभी आसन खाली पेट ही करें। आसन के अंत में विश्राम करें। आसन विधि पूर्वक ही करें। प्रत्येक आसन दोनों ओर से करें एवं उसका पूर्वक पूरक अभ्यास भी करें। यदि आसन को करने के दौरान किसी अंग में अत्यधिक पीड़ा होती है तो किसी योग चिकित्सक के सलाह लेकर ही करें।
यदि अत्यधिक वायु, अत्यधिक उष्णता या रक्त अत्यधिक अशुद्ध हो तो सिर के बल किए जाने वाले आसन नहीं किए जाए। विषैले तत्व मस्तिष्क में पहुंचकर क्षति पहुंचा सकते हैं, इसलिए सावधानी बहुत महत्वपूर्ण है। आसन करते समय केवल नाक से ही श्वास भरे और छोड़ें, मुंह को बंद रखें, मुंह से श्वास नहीं ले। शरीर जब फैले या पीछे झुके तब श्वास भरें और शरीर जब सिकुड़े या आगे तरफ झुके तब हमें श्वास छोड़ना है। इतनी सावधानियां हमें रखनी है। तो तीसरे अंग आसन के विषय में मेरी बात यहीं पे समाप्त करता हूँ। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अष्टांग योग के चौथे अंग प्राणायाम के साथ। धन्यवाद।